हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब लोग। मैं आशा करता हूं काफी बेहतरीन होंगे आप सब लोग। मेरा नाम है हरिओम सिंह और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का HARIOM Education यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आरंभ बैच का chapter diversity in living organisms का लेक्चर नंबर टू लेकर आया हूं। आज हम आपको बेसिक्स इस चैप्टर का बताएंगे। आज हम आपको बताएंगे कि डाइवर्सिटी का एक्चुअल में मतलब क्या होता है, Biodiversity क्या है और कितना है। टोटल ट्वेल्व Biodiversity अभी प्रेजेंट है, समझ गए। Biodiversity का मतलब क्या होता है सबसे पहले ये हम लोग समझेंगे। उसके बाद हम लोग आज Classification करेंगे। देखो भाई, अब बहुत सारा ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है तो हर एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के बारे में पढ़ पाना बहुत मुश्किल है, तो हम लोग उसको पार्टिकुलर ग्रुप बना बना के पढ़ेंगे। उसके बाद आज मैं आपको बताऊंगा रीजन ऑफ मेगा Biodiversity, ठीक है, रीजन मेगा Biodiversity का ट्वेल्व। उसके बाद हम लोग देखेंगे Classification किस किस चीज के बेसिस पर किया गया, ठीक है। तो इसके बारे में मैं पांच कैरेक्टर बताऊंगा, उसके बेसिस पर आपको मेनली ये चैप्टर पढ़ना है, समझ गए। उसके बाद हम आपको ये बताएंगे कि एडवांटेजेज क्या है Classification का, ये जो मैं आपको बांट बांट के पढ़ाऊंगा उससे आपको क्या फायदा मिलेगा, तो ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आता है। उसके बाद Classification ऑन एंड Evolution, ठीक है, Evolution, Evolution समझते हो क्या होता है, नहीं समझते हो कोई बात नहीं है, वीडियो के अंदर आप आज समझ जाएंगे, ठीक है। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज इस चैप्टर का मैं बेसिक्स बताऊंगा। पिछले लेक्चर में मैं बेसिक्स नहीं बताया था, पिछले लेक्चर में मैं आपको एक नया टॉपिक पढ़ाया था, वो टॉपिक था नॉमेनक्लेचर। कोई भी ऑर्गेनिज्म का नाम हम लोग कैसे लिखते हैं उसके बारे में बताया था, जो कि आपको आना चाहिए, ठीक है। हालांकि वो चैप्टर के सबसे अंत में देता है, लेकिन उसको पहले ही देना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब तक आपको नाम लिखने नहीं आएगा तब तक आपको दिक्कत होगा आगे चैप्टर में, कैसे आप आगे बढ़ोगे, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि आपको नॉमेनक्लेचर आ चुका होगा, अगर नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस वीडियो को जाकर देखिए, आपको आ जाएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफी ध्यान से देखिएगा, ठीक है। आज है लेक्चर नंबर टू। सबसे पहले आज हम समझते हैं आखिर ये डाइवर्सिटी होता क्या है। डाइवर्सिटी का मतलब होता है वैरायटी। चैप्टर का नाम क्या है? Diversity in living organisms. मतलब living organisms जो है इस अर्थ पर वो कितने टाइप्स के पाए जाते हैं उसी के बारे में आपको आज पढ़ना है, समझ गए। जो भी अर्थ पे वैरायटी ऑफ living organisms जो है उसी के बारे में आज आपको पढ़ना है, समझ गए। Variety of living organisms. अब आपके मन में ये सवाल आएगा कितने वैरायटी का living organisms है, तो इसको समझने के लिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूं, इससे समझिएगा। जैसे देखो भाई, कितना ज़्यादा वैरायटी का living organism आप इस चीज़ से अंदाजा लगा सकते हो, उतना बड़ा हाथी होता है, ठीक है। हाथी कितना बड़ा होता है? बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, समझ गया। और अगर आप माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया को देखोगे, ठीक है, बैक्टीरिया को अगर देखोगे तो दिखाई भी नहीं देगा, समझ गया। मतलब इतना ज़्यादा छोटा होता है कि वो माइक्रोस्कोपिक है, माइक्रोस्कोप लगा के देखना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके दिखेगा, वो भी नहीं दिख सकता है, कई बार तो दिखता भी नहीं है, समझ गया। तो इसका एग्जाम्पल आप क्या ले सकते हो, मैसिव एलिफेंट, हाथी इतना बड़ा से लेकर टू माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया, समझ रहे हो, इतना ज़्यादा डाइवर्सिटी है, इतना ज़्यादा चेंजेज है, समझ गए। डाइवर्सिटी का मतलब चेंजेज भी समझ सकते हो, वैरायटी समझ सकते हो, ठीक है। जैसे देखो बहुत सारा ऐसा कीड़ा होता है जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, ठीक है, ट्रांसपेरेंट वर्म, ट्रांसपेरेंट वर्म्स। और कुछ कुछ, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, कीड़ा कैसा होता है, बहुत सारा ट्रांसपेरेंट होता है, मैं चिड़िया बोल दिया था शायद, हाँ, जो ट्रांसपेरेंट बहुत सारा कीड़ा होता है और अलग अलग कलर का चिड़िया होता है, समझ गया, ब्राइटली कलर्ड बर्ड्स, समझ गया। कभी कभी ऐसा हो जाता है, ठीक है, तो इसको आप कॉपरेट कर लीजिएगा, बोल कुछ देता हूँ लिख कुछ देता हूँ, ऐसा होता है कई बार, ठीक है, बोला गलत जाता है, ठीक है, कभी कभी बोला सही जाता है लिखा गलत जाता है, तो उसको आप ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। तो transparent worms to brightly coloured birds, ठीक है, वो ट्रांसपेरेंट कीड़ा सब होगा और सुंदर सुंदर चिड़िया सब होता है, ठीक है। ये सब क्या है, वैरायटी है। living organisms कितने टाइप के हैं वो आपको समझ में आ रहा होगा। जैसे सेंटीपीड देखे हो कभी, अरे जो जमीन पे रेंगते रहता है कीड़ा, ठीक है, जो चलते रहता है, जिसके ऊपर बहुत सारा टांग होता है, ठीक है, तो उसके पास बहुत सारा टांग होता है, न्यूमरस लेग्ड सेंटीपीड। सेंटीपीड क्या होता है, छोटा सा कीड़ा होता है जिसका फोटो गूगल पे देख सकते हैं, ठीक है, गूगल पे सेंटीपीड लिखिएगा दिख जाएगा। तो सेंटीपीड जो होता है ना, इसके पास बहुत सारा पैर होता है, और हम लोग के पास कितना पैर है, बस दो पैर है, टू टू लेग्ड ह्यूमन, समझ गए, क्लियर। तो इतना सारा डाइवर्सिटी है। जैसे आप देख लो मच्छर, मच्छर कितने दिन तक सरवाइव करता है? दो दिन, तीन दिन, पाँच दिन, समझ गए, एक सप्ताह, फ्यू डेज। अगर हाथ लग गया तब तो एक, एक ही दिन में साफ हो जाएगा, ठीक है। फ्यू डेज टू, जो पाइन ट्री है, पाइन ट्री वो हजारों साल तक रह जाता है, कई केस में पाइन ट्रीज थाउजेंड ईयर्स तक रह जाता है, समझ गया। तो ये सब क्या लिविंग ऑर्गेनिज्म का डाइवर्सिटी है, आपको समझ में आ रहा है, मतलब कैसा डाइवर्सिटी है यहाँ पर, मतलब अलग अलग टाइप का लिविंग ऑर्गेनिज्म है, कोई इतना बड़ा है, कोई इतना छोटा है, कोई ट्रांसपेरेंट है, कोई बहुत ज़्यादा कलर्ड है, बहुत सुंदर लगता है जैसे चिड़िया, किसी के पास बहुत ज़्यादा टांग है, किसी के पास दो टांग है जैसे आदमी, कोई कुछ ही दिन सर्वाइव करता है, कुछ हजारों साल सर्वाइव करता है, समझ गया। So it can be said that living form very enormously, समझ गया। सो, हम लोग क्या कह सकते हैं, it can be said that, it can be said that living forms vary enormously. हम लोग क्या कह सकते हैं कि लिविंग फॉर्म जो है वो इनॉर्मस लेवल पे वेरिएशन शो करता है, मतलब बहुत ज्यादा अलग अलग लेवल पे वेरिएशन शो करता है। अगर आप इसके बारे में मोर प्रिसाइजली रूप से पढ़ना चाहते हैं, प्रिसाइजली मतलब क्या होता है, सही, अगर आप सही ढंग से इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आपको ग्रुपिंग कर करके पढ़ना होगा, समझ गए। हर ऑर्गेनिज्म को एक पार्टिकुलर ग्रुप में डाल देना होगा तब पढ़ना होगा, समझ गया। अगर ग्रुपिंग नहीं करोगे तो पढ़ पाना बहुत मुश्किल है। तो इसके लिए क्या चीज का जरूरत पड़ा, नेसेसरी पड़ा, किस चीज का, Classification का, समझ गया। तो इसके लिए नेसेसरी पड़ा Classification का, हम लोग को क्लासीफाई करना पड़ेगा, उसको पार्टिकुलर ग्रुप में डालना पड़ेगा, तभी हम लोग पढ़ पाएंगे, समझ गया। डिफरेंट ग्रुप में डालना पड़ेगा, मतलब बहुत सारा कैरेक्टर है उसके बेसिस पे डाला जाता है, कैसे कैसे सब आपको आगे पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो उसको क्या किया गया, नेसेसरी पड़ा क्लासीफाई करने का अलग अलग ग्रुप में। क्या चीज के बेसिस पे करेंगे, सिमिलरिटी और डिफरेंसेस के बेसिस पर, ठीक है। On the basis of similarities and differences. अगर कहीं कहीं पे स्पेलिंग गलत हो जाता है तो उसको ठीक कर लीजिएगा, ठीक है, कमेंट में लिखना नहीं है। चले आगे बढ़े हम लोग, ठीक है। अब आता है Biodiversity एंड Classification, ये आज का टॉपिक था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
Biodiversity and classification, ठीक है, Biodiversity and classification. देखो भाई ये सब टॉपिक ना बहुत इजी है, इसको ध्यान से बस पढ़ते जाइएगा। बायो मतलब क्या होता है? लिविंग, ठीक है, living organism. Living organism का जो वैरायटी है उसी के बारे में आपको पढ़ना है। तो आपके मन में ये सवाल आएगा आखिर ये Biodiversity टर्म आ कहाँ से गया, किसने सबसे पहली बार यूज किया? तो वाल्टर जी लिवेन ने यूज किया, ठीक है, लिविन नहीं रोजन, ठीक है, ठीक है। The term biodiversity was coined by Walter G Rosen, ठीक है। किसने क्वाइन किया? वाल्टर जी रोजन, समझ गए। ईयर भी याद कर सकते हो, इन 1986 के करीब में ये इस्तेमाल किए थे, ठीक है, ठीक है, समझ गए। तो Biodiversity टर्म किसने क्वाइन किया? वाल्टर जी रोजन ने 1986 ईस्वी के करीब। Biodiversity का मतलब समझ गए, variety of living organism. Biodiversity means diversity of life form, ठीक है। Biodiversity means variety of life form, ठीक है। जो लाइफ फॉर्म है उसका वैरायटी, कोई भी फाउंड इन पार्टिकुलर एरिया, कोई भी खास जगह पर जो पाया जाता है उसके बारे में पढ़ना, ठीक है। Biodiversity means means variety of living form found in particular area, ठीक है, समझ गए। यही है Biodiversity का मतलब, जो भी living organism किसी पार्टिकुलर क्षेत्र में पाया जाता है वो उसका Biodiversity है, ठीक है, समझ गए। जैसे बिहार में जो भी living organism है वो इसका हो गया, अदर स्टेट में अदर स्टेट का हो गया, कोई भी पार्टिकुलर छोटा जगह पर जो होगा वो छोटे जगह पर होगा, समझ गए। वो एरिया डिसाइड करेगा, ठीक है। जैसे एक बिहार का आप ले सकते हो, आप जिस जिला में रह सकते हो आरा सिवान, तो उसका आप ले सकते हो, समझ गए। या आप अपने गांव का ले सकते हो Biodiversity, मतलब वो पार्टिकुलर एरिया का होगा, समझ गए, क्लियर है। डाइवर्स लाइफ फॉर्म जो होता है शेयर करता है सेम इन्वायरमेंट को, समझ गए।
Diverse life form share the same environment, ठीक है। जैसे मान लो आप अपने गांव का जब पूरा Diversity देखोगे, Biodiversity, तो हर ऑर्गेनिज्म के लिए इन्वायरमेंट क्या होगा, सेम होगा। तो diverse life form share the same environment and are affected by each other, and are affected by each other, affected by each other, समझ गया, सब एक दूसरे से अफेक्टेड होगा, समझ गया। जैसे एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे मान लो कोई भी पार्टिकुलर क्षेत्र है, समझ गया, पार्टिकुलर एरिया है, वहां पर मान लो कहीं पे सांप निकलता है, ये ऐसा हुआ था, ठीक है, मेरे आंख के सामने का देखा हुआ इंसिडेंट है। उस पार्टिकुलर एरिया में कोई भी सांप निकलता था उसको सब मार देता था। क्यों मार देता था? क्योंकि एक आदमी को काट लिया तो आदमी मर गया था। इसके वजह से उस एरिया में जो भी सांप निकलता था सबको मार दिया जाता था। तो इससे क्या हुआ वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आज से लगभग कितना चार पाँच साल पहले बहुत ज़्यादा वर्षा हुआ, ठीक है। उसके बाद मेंढक जो होता है उसका छोटा छोटा बहुत सारा बच्चा पैदा ले लिया और पूरा जगह को मेंढक मेंढक ही छेक लिया, समझ गया। जहाँ जाते आप वहाँ पे मेंढक है, इधर उधर इधर इधर, समझ गया ना। उसको खाने वाला कोई था ही नहीं, समझ गया। बहुत ज़्यादा मेंढक का संख्या बढ़ते गया, और नहीं तो सांप क्या करता है, सारे मेंढक को पकड़ के खा जाता है, मतलब सारा नहीं लेकिन बहुत सारा को खा जाता है, समझ गया। तो क्या हुआ, एक ऑर्गेनिज्म को हम लोग डिस्टर्ब किए तो पूरा चेन ही बर्बाद हो गया, समझ गया। हर जगह मेंढक भरा हुआ अजीब सा, समझ गया ना, ऐसा हो गया था। एक बार ये मेरे आंख के सामने देखा हुआ इंसिडेंट है। तो आप कभी भी अगर छेड़छाड़ करोगे तो उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। ये छोटे लेवल पर भी हो सकता है, जैसे जिस एरिया में मैं रहता था उस एरिया में ऐसा हुआ था, और भी बड़े लेवल पे जाओगे तो और ज़्यादा मिलेगा, समझ गए। तो diverse life form share the same environment and are affected by each other, सब एक दूसरे से अफेक्टेड रहेगा। And also by characteristic of land water climate, समझ गया। And also by characteristics of, ठीक है, हर जगह का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या, मतलब एक पार्टिकुलर जगह का क्या होगा, कैरेक्टरिस्टिक सेम ही होगा, मतलब लैंड सेम ही होगा अगर सेम जगह पे रहता है तो पानी सेम होगा, क्लाइमेट सेम होगा, वाटर सेम होगा, क्लाइमेट सेम होगा, एंड सो ऑन, ठीक है। बहुत सारा चीज़ हो सकता है, सो ऑन मतलब समझते हो ना, और ज़्यादा और भी ज़्यादा बहुत सारा कैरेक्टर देख सकते हो आप, समझ गए। अब आपके मन में ये सवाल आएगा, टोटल कितना Species हमारे इस धरती पे है? तो ऐसा एस्टिमेट किया जाता है कि 10 मिलियन Species है, दस मिलियन Species हमारे इस धरती पे प्रेजेंट है, ऐसा एस्टिमेट लगाया जाता है। Ten million species on our planet, ठीक है। हमारा जो प्लेनेट अर्थ है, सिर्फ अर्थ के बारे में बता रहा हूं, ठीक है, उस पे दस मिलियन Species प्रेजेंट है। अदर प्लैनेट्स के बारे में बहुत ज़्यादा हम लोग को अभी पता नहीं है, ठीक है। तो दस मिलियन Species है हमारे प्लेनेट पे, लेकिन अभी तक ना बस, ठीक है, लगभग एक से दो मिलियन ऑर्गेनिजम्स के बारे में ही हम लोग जान पाए हैं। एक से दो मिलियन, कहीं कहीं पे दो मिलियन लिखा होता है, कहीं कहीं पे एक मिलियन भी होता है, तो मैं एक से दो मिलियंस लिख दिया। तो one to two million species discovered so far, species discovered so far, समझ गया। अभी के समय तक हम लोग को एक से दो मिलियन, कहीं कहीं टू पॉइंट फाइव भी दिया होता है, समझ गए, अलग अलग क्लास में कुछ कुछ मिलते रहता है, समझ गए। तो जो जो मिलता है सब मैं आपको बता दिया, समझ गया ना। ये नहीं बोलना है कि उस बुक में इतना दे रखा है उसमें इतना, मैं हर एक डेटा बोल रहा हूँ, ध्यान से बस सुन लेना, समझ गया। थोड़ा बहुत छेड़छाड़ होता है। बता तो एक मिलियन में कितना लाख होता है, कमेंट में बता। वन मिलियन बराबर डैश लैक्स, बता। ऑप्शन दे देता हूँ, five, ten, hundred, D thousand. Comment में बता एक मिलियन में कितना लाख। चलो आगे बढ़े, आगे अब हम लोग बढ़ते हैं। ये आज का क्वेश्चन है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कहाँ तक पहुंच चुके हैं? एक से दो मिलियन Species हमारे अर्थ पे प्रेजेंट है। अब हम देख लेते हैं region of mega biodiversity. Mega biodiversity, biodiversity मतलब समझ गया, जहां पे लिविंग ऑर्गेनिज्म पाया जाता है। मतलब क्या पाया जाता है बता? प्लांट्स एंड एनिमल्स पाया जाता है, समझ गया, प्लांट्स एंड एनिमल्स पाया जाता है, माइक्रोब्स भी शामिल कर सकते हो। मेगा मतलब होता है बहुत ज्यादा, ऐसा जगह जहां पे बहुत ज्यादा प्लांट और एनिमल पाया जाता है उसको हम मेगा Biodiversity बोलते हैं। मतलब rich diversity of plant and animals, क्या बोलेंगे उसको? Mega biodiversity.
ये जो मेगा Biodiversity है ना, टोटल बारह है, इसका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। पहला हो गया ब्राजील, ठीक है, उसके बाद और इंडिया भी है, समझ रहे हो ना, कोलंबिया, ठीक है, इक्वाडोर, इंडिया, ठीक है, चाइना भी है, चाइना भी है, इंडोनेशिया, समझ गए, ये सब है मेगा Biodiversity वाला कंट्री। अगर आपको पूरा लिखना है तो गूगल पे सर्च कर सकते हैं। पेरू, मैक्सिको जारी, ये सब भी है, समझ गए, पेरू, मैक्सिको जारी, ठीक है। कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, यही सब है। ऑस्ट्रेलिया, मडागास्कर, ये सब भी है, समझ गए, मडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, मलेशिया भी है, हाँ मलेशिया, ठीक है। ये सब बारह मेगा Biodiversity, अगर आपको याद करना कर लीजिए, और नहीं कीजिएगा तो कोई बात नहीं, इसको बस पढ़ लेना है, ठीक है। रुक जाइए एक बार, मैं क्रॉस चेक कर लेता हूँ, नहीं तो गलत लिखा जाएगा, सब कमेंट करने लगेगा। ब्राज़ील, कोलंबिया, कोलंबिया लिखा, हाँ ठीक है, कोलंबिया लिखा हूँ, हाँ, इक्वाडोर, इक्वाडोर ठीक है, पेरू, मैक्सिको जारी, पेरू मैक्सिको जारी, ठीक है, मडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया, चाइना, इंडिया, ठीक है, मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, सब है, सब लिखा गया, सही है, समझ गया। अब हम देख लेते हैं Classification क्या होता है, ठीक है, Classification समझ गए, मतलब ये सब जो रीजन है ना, इसमें बहुत ज़्यादा लिविंग ऑर्गेनिज्म पाया जाता है, बहुत ज़्यादा प्लांट और एनिमल्स है। इवन इंडिया में भी बहुत ज़्यादा है, इंडिया में तो इवन आदमी भी बहुत ज़्यादा है, समझ रहे हो ना, आदमी को भी एनिमल्स में ही डालना है, समझ गए, आदमी को भी जानवर में ही डाल के एनिमल Kingdom में पढ़ना है, या इस चैप्टर में कह दो तो पढ़ना है, ये नहीं कि आदमी को जानवर में रखेंगे तो कोई गुस्सा आ जाएगा, ये सब नहीं करना है, समझ गए ना। तो Classification क्या है, the method of arranging organism into group, समझ गए, the method of arranging organisms into groups, ठीक है। Classification क्या है, the methods of arranging organism into groups, organism को ग्रुप में बांट दिया जाएगा, ठीक है, ग्रुप या सेट में, on the basis of their similarity and differences, on the basis of their similarities and differences known as classification. ये डेफिनेशन अगर आपके स्कूल एग्जाम में आएगा तो आप लिख सकते हैं, समझ गए, ठीक है, क्लियर है। अब हम लोग देख लेते हैं किस Classification का आखिर एडवांटेजेस क्या क्या है, समझ गए। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ये सब बकवास टॉपिक है, समझ गए ना, मज़ेदार टॉपिक थोड़ी देर बाद आएगा, समझ गए। ये सब एग्जाम में आता है तो बता देता हूँ। अगला लेक्चर से बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते जाएगा चैप्टर, समझ गए। स्टार्टिंग का एक दो लेक्चर कचरा रहता है, लेकिन पिछला लेक्चर भी तो अच्छा ही था, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं एडवांटेजेस ऑफ Classification. आखिर इस Classification का एडवांटेजेस क्या क्या है, बहुत ज़्यादा फायदा है। इसके बारे में क्या होता है, it give information regarding the existing diversity of plant and animal, ठीक है। It gives information about the existing species of plants and animals, ठीक है। प्लांट्स और एनिमल का कितना Species एग्जिस्ट करता है उसके बारे में आपको पता लग जाएगा, किससे, Classification से। It make the study of wide variety of organism conveniently, समझ गए, ठीक है। कन्वेनियंटली मतलब होता है आसानी से, ठीक है। इतना ज़्यादा ऑर्गेनिज्म है फिर भी उसको आप आसानी से पढ़ सकते हो Classification की हेल्प से, समझ गया, क्लियर है। It help us to understand the pattern of evolution, समझ गया। It helps us to understand the pattern of evolution, the pattern of evolution. इसके हेल्प से हम लोग ये भी आइडिया लगा पाएंगे कि कौन सा ऑर्गेनिज्म पहले आया कौन बाद में आया, वो भी आपको आज बताऊंगा। Evolution मतलब होता है विकास होना, समझ गया। जैसे क्या है, हम लोग का पूर्वज क्या था, <laughs> पढ़ाया गया बुक में होगा बंदर, ठीक है, चिंपांजी, ये सब बोला गया होगा। तो उस सबसे मान लेते हैं अगर आपको पढ़ाया गया है, ठीक है, तो उससे कैसे आदमी बना, इवॉल्व हो होके, उसमें थोड़ा बहुत अच्छा अच्छा कैरेक्टर आता गया और बन गया, ठीक है। सही पढ़ाया गया है, गलत नहीं पढ़ाया गया है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग।
आगे बढ़े, बढ़ते हैं अब, ठीक है। कितना एडवांटेजेस देख लिए, तीन देख लिए, ठीक है। It form the basis for development of other biological science, it forms the basis of other biological science, biological science. देखो भाई, इससे ना बहुत सारा बायोलॉजिकल साइंस जो है ना वो लिंक है, जुड़ा हुआ है, जैसे इकोलॉजी, बायोजियोग्राफी, बायोकेमिस्ट्री, समझ गया, जैसे लाइक इकोलॉजी, ठीक है, बायोकेमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री आगे पढ़ना पड़ता है, समझ गया, जब आप इलेवन ट्वेल्थ में जाएंगे तब पढ़ना पड़ेगा, ट्वेल्थ में ये चैप्टर भी है बायोकेमिस्ट्री, बायोजियोग्राफी, और भी बहुत सारा बायोलॉजी का ब्रांचेज है, बायोजियोग्राफी, ठीक है, and other disciplines of science, other, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है साइंस का और भी ब्रांचेज जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो it form the basis of biological science like ecology, ठीक है, इकोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोजियोग्राफी, ठीक है। जियोग्राफी मतलब समझते हो, जो आप जियोग्राफी पढ़ते होगे उसका living organism के साथ क्या कनेक्शन है उसके बारे में पढ़ाया जाएगा। केमिस्ट्री जो सेल के अंदर होता है उसके बारे में, लिविंग और नॉन लिविंग किस तरीके से जुड़ा हुआ है उसके बारे में, समझ गए। तो थोड़ा बहुत इसके बारे में भी मैं बता दिया, अगर आप याद रखना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत रख सकते हैं। आगे बढ़े हम लोग, अब हम देख लेते हैं कि Classification में आखिर क्या-क्या कैरेक्टर्स को इंक्लूड किया गया। तो बहुत सारा कैरेक्टर्स को इंक्लूड किया गया, ठीक है। Characteristics use for classification, characteristics use for classification, ठीक है। Classification में क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स का यूज हुआ, ठीक है, उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो पहला है जैसे हो गया अपीयरेंस, वो दिखाई कैसा देता है। ऐसा नहीं है बस इतना ही कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये तो मैं ऊपर ऊपर से बता रहा हूँ आपको, ठीक है। बिहेवियर, उसका बिहेवियर कैसा है, वो खाना कैसे खाता है, अपना खाना खुद बनाता है कि या किसी का खा जाता है, समझ गया। फॉर्म, ठीक है, वो फॉर्म कैसा है उसका, फंक्शन क्या है, समझ गया। ये सब के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है, समझ गया। इस तरीके से क्लासीफाई किया जाएगा ना, इस तरीके से Classification होगा कि इंटर रिलेटेड कैरेक्टर बहुत ज्यादा मैच करे, समझ गया। क्या करे, इंटर रिलेटेड कैरेक्टर सब मैच करेगा, ठीक है। आपको जब अगला लेक्चर सब मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है, आगे बहुत सारा लेक्चर आएगा, तो उसमें मैं बताऊंगा कि दो ऑर्गेनिज्म के बीच में बहुत सारा कैरेक्टर मिलता जुलता रहेगा, समझ गए। तो क्लासीफाई इस तरीके से करना है कि इंटर रिलेटेड कैरेक्टर पता लगे, समझ गए, क्लियर, ठीक है। तो characteristics is a particular form, समझ गया। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, एक फॉर्म है, समझ गया। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, it is a particular form, particular form या कह दो फंक्शन, ठीक है। जो लक्षण है वो क्या है, कोई भी चीज का पार्टिकुलर टाइप है, समझ गया। उसका काम कुछ और हो सकता है। कोई भी लक्षण जो दिखाई देगा वो फंक्शन पर डिपेंड करेगा, मतलब ये कोई भी जो लक्षण दिखाई देगा ना वो कुछ काम के लिए बना है, वो सब आपको आगे समझ में आएगा, क्लियर है, समझ गए ना। जैसे देख लो हमारे हाथ का जो फिंगर है इसका भी बहुत सारा काम है, समझ गए। ये हमारे हाथ का फिंगर है, इसे रोटी तोड़ते हैं, खाना खाते हैं, समझ गए। तो बहुत सारा काम है। Example finger on each hand of ours, समझ गए। Example fingers of each hand, हमारे जो हाथ का फिंगर सब है उसके बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। तो हमारे हाथ का फिंगर ऐसे ही नहीं है बिना काम का, इसका बहुत सारा सिग्निफिकेंस है, समझ गया ना। कोई भी चीज़ जो आपको दिखाई दे रहा है सबका सिग्निफिकेंस है। ये सब आपको आगे पढ़ाया जाएगा, जब एनिमल किंगडम में हम लोग पहुंचेंगे तब पढ़ाएंगे, वो सब रहेगा लास्ट वाला पार्ट, समझ गया। पहला पार्ट था नॉमेनक्लेचर खत्म, दूसरा पार्ट है Classification का बेसिक्स, आज पढ़ा रहा हूँ। अगले पार्ट में हम आपको पढ़ाएंगे छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म के बारे में जिसको आप देख नहीं सकते हो। उसके बाद हम आपको पढ़ाएंगे प्लांट्स के बारे में, फिर पढ़ाएंगे एनिमल्स के बारे में। एनिमल्स के बारे में बहुत ज़्यादा पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो आपको अभी घबराने का ज़रूरत नहीं है, क्लियर। चलिए इसको जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। चलो अब हम लोग एक एक कर करके बहुत सारा कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बातचीत करते हैं। ये सब तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसे ही था झूठ फूस वाला, समझ रहे हो ना। अब आता है असली कैरेक्टरिस्टिक्स, सब समझ गया। Characteristics use for classification topics में ही, ठीक है। ऐसा मैं करता हूँ ना, रेड रेड कलर मार्कर से टॉपिक मेंशन करूंगा, ठीक है। दिखता नहीं होगा, पता ही नहीं लगता होगा हेडिंग क्या है और कंसेप्ट क्या है। चलो इससे मेंशन करूंगा, थोड़ा अच्छा लगेगा देखकर।
चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मजेदार टॉपिक सब आ गया, ठीक है। सबसे पहला जो कैरेक्टर है वो है the complexity of cell structure. पहला है the complexity of cell structure. Classification मैं पांच तरीके से आपको मेनली इस क्लास में करवाऊंगा, ठीक है। आपको ये मैं अभी बता देता हूं कि ऑर्गेनिजम्स जो होता है ना, ये दो तरीके का होता है। पहला है प्रोकैरियोटिक और दूसरा है यूकैरियोटिक। ये सब आपको आता होगा, अगर नहीं आता है मैं बता देता हूं, लेकिन ये सब आपको आना चाहिए, समझ रहे हो ना। नहीं आता कोई बात नहीं है, लेकिन मैं बता देता हूँ, बट ये सब चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम बेसिक है, समझ रहे हो। जैसे मान लो ये प्रोकैरियोटिक सेल है, मतलब सेल है, ठीक है। तो इसके अंदर जो डीएनए सब होता है, समझ गए, डीएनए नहीं कह दो, इसका न्यूक्लियर मटेरियल, इसका जो न्यूक्लियर मटेरियल है ना, ये साइटोप्लाज्म में ऐसे ही प्रेजेंट होता है, समझ गया, क्लियर। इसको कोई डब्बा के अंदर बंद करके नहीं रखता, लेकिन इसका जो न्यूक्लियर मटेरियल होता है ना, इसका जो न्यूक्लियर मटेरियल ये ना डब्बा के अंदर बंद होता है, इसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस, और ये ऐसे ही प्रेजेंट है, ठीक है। इसका क्या है, न्यूक्लियर मटेरियल, लेकिन ये डब्बा के अंदर बंद है। तो जो प्रोकैरियोटिक सेल होता है ना, ये पुराने जमाने का है, इसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है, क्लियर, समझ गए। अगर नहीं पता है तो ये सब मैं बता देता हूं, समझ जाइएगा, ठीक है। इसके अंदर ना कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स नहीं होता है, समझ गया, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स नहीं होता है, समझ गया, कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स नहीं होता है। क्या होता है मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स, अभी मैं आपको बताता हूं, ठीक है। ये जो सेल है ना यूकैरियोटिक वाला, इसका ये साइटोप्लाज्म है, समझ गया, ये क्या है, साइटोप्लाज्म। इस साइटोप्लाज्म के अंदर में ना छोटा छोटा डब्बा के अंदर बंद ऑर्गेनेल सब होता है। जैसे ये देख लो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया ये हो गया, मान लो क्या चीज, ये हो गया मान लो प्लास्टिड हो गया, ठीक है, प्लास्टिड हो गया। इसमें इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा, गोल्जी होगा, समझ गया। जैसे मान लो ये हो गया गोल्जी, क्लियर। तो ये सब क्या है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स है, समझ गया। ये सब क्या है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया होगा जैसे मान लो, ठीक है, जैसे मान ले ये माइटोकॉन्ड्रिया है, तो ये सब मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स किस में प्रेजेंट है बता, यूकैरियोटिक में, जो कि प्रोकैरियोटिक में नहीं होगा, समझ गया। तो membrane bound organelles are present, ठीक है, इसमें।
Membrane bound organelles are membrane bound organelles and nucleus are present. इसमें न्यूक्लियस भी है, ठीक है, क्लियर, समझ गया, इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। अब हम लोग अगले ग्रुप के बारे में बात करते हैं, मतलब अगला अच्छा सा फीचर क्या है, समझ गया। पहला फीचर है कौन सा सेल कितना कॉम्प्लेक्स है, मतलब कौन सेल पहले आया, समझ गया, उस सेल के अंदर का जो स्ट्रक्चर है, समझ गया, वो कितना कॉम्प्लेक्स है। तो जो सिंपल वाला स्ट्रक्चर है प्रोकैरियोटिक, जो कॉम्प्लेक्स वाला है यूकैरियोटिक। अब हम लोग बात कर लेते हैं बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। सेकेंड फीचर बॉडी स्ट्रक्चर। देखो भाई बॉडी स्ट्रक्चर भी एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, समझ गया। इसके आधार पे ऑर्गेनिज्म को दो ग्रुप में बांटा गया। कितने ग्रुप में? दो ग्रुप्स में। पहला है आपका यूनिसेल्यूलर, जो जिसको जिसको सेल चैप्टर आता होगा उसको कोई दिक्कत नहीं होगा। दूसरा है आपका मल्टी सेल्यूलर। मल्टी सेल्यूलर, मल्टी मतलब होता है मेनी, सेल्यूलर मतलब होता है सेल वाला, ठीक है। यूनी मतलब होता है सिंगल, सेल्यूलर मतलब होता है सेल वाला। तो जो सिंगल सेल वाला है यूनिसेल्यूलर, जो मेनी सेल वाला है multi cellular. Single cell, single cell वाले का एग्जाम्पल क्या है? अमीबा, समझ गया। अमीबा कैसा होता है? ठीक है, जैसे मन है वैसे बना दीजिए, इरेगुलर बाउंड्री इसका होता है, जैसे मन वैसे बना दो, इरेगुलर बाउंड्री है, ठीक है, समझ गया। और मल्टी सेल्यूलर का क्या है? आदमी हो गया एग्जाम्पल में ह्यूमन, हम लोग बहुत सारे सेल से मिलकर बने हुए हैं। ये जो यूनिसेल्यूलर वाला है ना, इसको टोटल काम बस एक ही सेल से करना है, carry out all its function through a single cell, समझ गया। Carry out all its function through a single cell, समझ गया। इसको टोटल का टोटल काम एक ही सेल से करना है, क्लियर। लेकिन ये जो होता है ना मल्टी सेल्यूलर, इसमें ना जैसे आदमी, इसमें काम बंटा होता है, समझ गया, डिवीजन ऑफ लेबर प्रेजेंट होता है, हर एक सेल का काम अलग अलग होता है, समझ गया। जैसे देखो जो हमारा स्टमक का सेल है उसका काम क्या है? खाना को डाइजेस्ट करवाना। जो हार्ट का सेल है उसका काम क्या है? ब्लड को पंप करवाना, समझ गया। जो लंग का सेल है उसका काम क्या है? बाइल जूस को निकालना। मतलब हर एक सेल का, क्या बोल दिया, लंग्स नहीं लीवर, लंग्स का काम कुछ और होता है, क्या क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर गड़बड़ बोला जाता है तो उसको थोड़ा बहुत मैनेज कर लेना, ठीक है।
हाँ बाय मिस्टेक हो जाता है। जैसे देखो ह्यूमन का जो ह्यूमन है तो इसमें क्या है, डिवीजन ऑफ लेबर है, काम बटा होता है, समझ गया, ठीक है। जैसे देख लो हमारे पास टिश्यू है, सेल से मिलके क्या बनता है बता, टिश्यू है, ठीक है। और ये टिश्यू से ऑर्गन बना है, ऑर्गन सबका काम बटा हुआ है, समझ गए, और उससे क्या बनता है, ऑर्गन सिस्टम। क्लियर, समझ रहे हो, इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आता है तीसरा कैरेक्टरिस्टिक्स, कहां पर है हम लोग, यूनिसेल्यूलर और मल्टीसेल्यूलर पर। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, समझ गए, इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन, तीसरा कैरेक्टरिस्टिक्स मोड ऑफ न्यूट्रिशन, मतलब ये अपना खाना खुद से बनाता है या दूसरे से लेता है। पहला है ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, दूसरा है heterotrophic mode of nutrition. Autotrophic mode of nutrition क्या होता है, ऐसा ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना खुद से बना लेता है, उसी को हम ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन बोलते हैं। Can make their own food through the process of photosynthesis, ठीक है, can make their own food through the process of photosynthesis, ठीक है। ये अपना खाना खुद से बना लेता है, किस प्रोसेस द्वारा, फोटोसिंथेसिस द्वारा, समझ गया। एग्जाम्पल हो गया ग्रीन प्लांट्स, समझ गया, क्लियर। इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। ये डिपेंड होता है ऑटोट्रॉप पर, जैसे हम लोग किस पे डिपेंड है, ऑटोट्रॉप पे, डिपेंड ऑन ऑटोट्रॉप, या अदर एनिमल्स पर भी हो सकता है, या अदर एनिमल्स पर, ठीक है। जैसे हम लोग भी अदर एनिमल्स पर डिपेंड है, हेन पे, गोट पे, ठीक है। हालांकि मैं वेज आदमी हूँ, समझ रहे हो ना, लेकिन आदमी खाता है मतलब समझ लो, ठीक है, फॉर देयर फूड, समझ गए।
अपने खाना के लिए। एग्जाम्पल क्या हो गया, जैसे फंजाई हो गया, एनिमल्स हो गया, एनिमल्स में आप ह्यूमन भी शामिल कर दो, आदमी, ठीक है, इवन ह्यूमन। क्लियर, इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। अब आता है level of organisation of body, fourth character, level of organisation, organisation of body. अब आपको मैं एक चीज बताता हूं, बहुत सारा ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है ना जो कि सिर्फ सेल का बना होता है, समझ गए, सेल का गुच्छा होता है, ठीक है, टिश्यू बना नहीं पाता है, ठीक है। बहुत सारा ऑर्गेनिज्म आपको एनिमल Kingdom में ऐसा मिलेगा जो कि सेल का सीधे क्लस्टर रहेगा, वो टिश्यू नहीं बनाएगा, ठीक है। बहुत सारा ऐसा ऑर्गेनिज्म मिलेगा जो कि टिश्यू लेवल पर ही काम अपना करता रहेगा, ठीक है। कुछ ऑर्गेनिज्म, कुछ नहीं, बहुत सारा ऑर्गेनिज्म मिलेगा जो कि ऑर्गन लेवल पे रहेगा, समझ गया। कुछ ऑर्गेनिज्म मिलेगा ऑर्गन सिस्टम वाला, कुछ नहीं, बहुत सारा होता है, समझ गया। इस सब के बारे में कहाँ पढ़ना है, एनिमल Kingdom में, ठीक है, Kingdom एनिमेलिया में, Kingdom एनिमेलिया, समझ गया। लास्ट पार्ट में पढ़ना है इस सब के बारे में, समझ गया। तो plant have different type of tissue as compare to animal, ठीक है। अब प्लांट एनिमल में देखोगे फिर भी बहुत ज्यादा अलग अलग अंतर है, समझ गया, ठीक है। Plants and animals have different type of tissue, ठीक है। हम लोग के पास जो टिश्यू है वो अलग टाइप का है और प्लांट के पास अलग टाइप का है। जैसे हम लोग का टाइप का टिश्यू, हम लोग टाइप में जो ऑर्गेनिज्म है, समझ गया, उसमें भी बहुत सारा Classification मिलेगा, जैसे Kingdom एनिमेलिया में पढ़ना है। जैसे देख लो, प्लांट का जो टिश्यू होगा वो क्या चीज में मदद करेगा, पेड़ को एंकरेज में, सपोर्ट देने में। जैसे मान लो हम लोग का जो टिश्यू है मूव करने में भी मदद कर सकता है, समझ गए। एनिमल्स का टिश्यू मान लेते हैं मोबिलिटी में मदद करेगा। ये मैं बेसिक बेसिक चीज बता रहा हूँ, ठीक है। एनिमल्स में बहुत सारा ऐसा होता है जो कि चलता ही नहीं है, मूव ही नहीं करता है, तो उस सब एक्सेप्शन को साइड करके चलना है, समझ गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मतलब देखा जाता है हजारों कैरेक्टर देखा जाता है, समझ गया, लेकिन बेसिक बेसिक मैं आपको बताऊंगा, समझ गया। अगर Classification करने पे तुलोगे तो कितना कैरेक्टर आप निकाल दोगे पता ही नहीं लगेगा, लेकिन जो भी बेसिक है उसी के बारे में आपको मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग।
नींद भी लग रहा है भाई, एक बज चुका है। अभी क्लास टेन का लेक्चर शूट ही करना है, नहीं तो आज छोड़ दूंगा क्लास टेन वाले का, बस आप ही लोग को पढ़ा के। चलिए यहाँ आगे बढ़ते हैं। अब आता है पांचवा कैरेक्टर, वो है फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन, ये कैरेक्टर को समझो, ये लास्ट कैरेक्टर है, इसके बाद मैं नहीं बताऊंगा। ठीक है, उसके बाद classification and evolution last topic रहेगा। देखो भाई, ऑर्गेनिज्म का जो स्ट्रक्चर है, आज का थोड़ा लेक्चर बोरिंग है, समझ रहे हो ना, आपको समझ में आ भी रहा होगा, समझ गया। तो जो ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चर है, बॉडी डिजाइन है, वो सब ना वेरी कर जाता है। ठीक है, बॉडी डिजाइन है तो ये सब ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म वेरी करता है, समझ गया। अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग टाइप का होता है, समझ गया। मतलब फंक्शन living organism का बदल जाता है, समझ गया, फंक्शन living organism का बदल जाता है। इसका मतलब आप अब समझोगे, समझ गए, अभी नहीं पता लगा होगा मैं क्या बता दिया। ठीक है, इसको आप ऐसे समझो, एग्जाम्पल ले लो पहला अमीबा का और ह्यूमन का। ठीक है, अमीबा और ह्यूमन का ले ले सबसे पहला एग्जाम्पल। ये जैसे मान ले अमीबा है, तो अमीबा का जो बाहर वाला स्ट्रक्चर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, स्यूडोपोडिया। स्यूडो मतलब क्या होता है, फल्स, पोडिया मतलब फीट, नकली पैर, समझ गया। तो जो अमीबा है उसके पास स्यूडोपोडिया होता है जो कि चलने में मदद करता है, फॉर लोकोमोशन होता है। क्यों होता है बता, फॉर लोकोमोशन। ठीक है, अमीबा का जो स्यूडोपोडिया है किस काम के लिए है, लोकोमोशन के लिए। और हम लोग का जो टांग है वो क्या चीज के लिए है, दौड़ने के लिए है, समझ गया। ठीक है, हम लोग का जो पैर है वो दौड़ने के लिए है, कह दो तो लोकोमोशन के लिए ही है, सिंपल शब्दों में बोले तो। ठीक है, समझ गए। तो अब देखो, स्ट्रक्चर बॉडी डिजाइन वेरी कर रहा है। जैसे अमीबा का स्ट्रक्चर अलग है, आदमी का स्ट्रक्चर अलग है, दोनों का बॉडी डिजाइन भी अलग है। ठीक है, लेकिन फंक्शन जो living organism का है वो सेम ही है, समझ रहे हो। मतलब इसका स्यूडोपोडिया और आदमी का पैर का फंक्शन क्या हो गया, सेम हो गया। क्लियर, समझ गया। तो ये स्ट्रक्चर बॉडी डिजाइन वेरी करने से ये नहीं होता है कि फंक्शन हमेशा अलग ही रहेगा, फंक्शन सेम भी हो सकता है, कई बार अलग भी हो सकता है, समझ गया। तो वो डिपेंड करता है, समझ गया। जैसे देख लो स्ट्रक्चर और बॉडी डिजाइन बदलने से कैसे कैसे चेंजेज आता है। जैसे देखो आदमी, आदमी और प्लांट का ले लो, ठीक है, आदमी दौड़ सकता है लेकिन प्लांट नहीं, समझ गया, प्लांट्स दौड़ नहीं सकता।
प्लांट दौड़ नहीं सकता। क्लियर, समझ गए? क्लियर। चलिए, ये था बकवास टॉपिक सब, समझ गए। ये सब आगे जब जाओगे तब समझ में आएगा, ठीक है, और अच्छे से जब मैं अगला लेक्चर लाऊंगा Hierarchy ऑफ Evolution, तब अच्छे से आपको समझ में आएगा। वहाँ पर मैं आपको फाइव Kingdom Classification सबसे पहले पढ़ाऊंगा, Monera, Protista, Fungi, Animalia, Plantae, ठीक है। और मेनली जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है प्लांटी और एनिमेलिया के बारे में, क्लियर। हालांकि सिक्स Kingdom Classification भी है, लेकिन आपको फाइव ही पढ़ना है, ठीक है। जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा वो बहुत हाई लेवल का ही रहेगा, समझ रहे हो ना, हाई लेवल का रहेगा, एकदम बढ़िया वाला लेवल का रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, समझ गए। अगर आप इसको पढ़ लोगे तो आपको इलेवन ट्वेल्थ में बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, बायो में स्पेशली, समझ रहे हो। अगर आप बायो लेते हो तो बायो का पूरा बेसिक्स आपका यहीं पे तैयार होकर रेडी रहेगा, समझ रहे हो। इवन केमिस्ट्री में भी दिक्कत नहीं होगा अगर नाइन टेन आप अच्छे से कर लेते हो तो। केमिस्ट्री में मतलब पहला चैप्टर का पहला चैप्टर है जैसे मोल कंसेप्ट रेडी रहेगा आपका। मोल कंसेप्ट का बहुत सारा पार्ट आप अभी पढ़ चुके हैं, ठीक है। नाइन्थ का अगर आप दोनों चैप्टर कर लिए तो मोल कंसेप्ट रेडी है आपका, कुछ ही पार्ट पढ़ना है, समझ रहे हो। क्वेश्चन सब थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। स्ट्रक्चर ऑफ एटम का बेसिक्स आपका क्लियर होगा अब, समझ रहे हो। बस आपको आगे कुछ थ्योरी जोड़ दिया जाएगा। पीरियोडिक Classification टेन में पढ़ना, वो भी आपका रेडी रहेगा, इलेवेंथ का चैप्टर सब। केमिकल बॉन्डिंग, उसका भी बेसिक्स वाला पार्ट आपको मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में पढ़ा दिया जाएगा Class 10 में, ठीक है। हालांकि मैं पढ़ा चुका हूँ, अगर आप चाहते हैं वो सभी देखना तो देख सकते हैं, समझ गया ना। तो अगर आपका बेसिक्स ठीक रहेगा तो आपको आगे दिक्कत नहीं होगा, लेकिन बच्चा का बेसिक ही हिला होता है, समझ रहे हो ना। हर एक बच्चा का गड़बड़ होता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप ही का होगा, ठीक है। आप तो अभी सुधार भी सकते हैं। चलिए अब हम देखते हैं Classification एंड Evolution, ठीक है। ये जो चैप्टर है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो, इसलिए इसको काफ़ी अच्छे से पढ़ना। देखो भाई, Evolution क्या होता है इसके बारे में हम लोग सबसे पहले समझते हैं। अब देखो बॉडी डिजाइन जो है ना, बॉडी डिजाइन हम लोग का, इसमें क्या होता है, चेंजेज होता है, समझ गए। क्या होता है बता, चेंजेज होता है। और ये चेंजेज जो है ना, ये एक्यूमुलेट जब होने लगता है, जब ये जमा होने लगता है, ठीक है। जैसे मान लो हमारे बॉडी डिजाइन, हम लोग का बॉडी डिजाइन बदल रहा है धीरे धीरे, ठीक है, कुछ कुछ कैरेक्टर हम लोग का बदल रहा होगा। एक टाइम बाद क्या होगा, ये सारा बॉडी डिजाइन चेंजेज जमा होते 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 अगर अभी के जनरेशन से सौ साल बाद कंपेयर करवाया जाएगा तो क्या होगा, थोड़ा बहुत कुछ अच्छा कैरेक्टर आ गया होगा, जनरली अच्छा ही आता है, उसी को हम बोलते हैं Evolution, समझ गए। तो धीरे धीरे क्या होगा, चेंजेज हो हो के, चेंजेज जमा हो हो के क्या होगा, Evolution हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Evolution. Evolution जनरली अच्छा के लिए ही होता है, ऑर्गेनिज्म टू सर्वाइव बेटर। कई बार गड़बड़ भी हो जाता है, लेकिन जनरली अच्छा के लिए ही होता है, तो ऑर्गेनिज्म टू सर्वाइव बेटर।
ठीक है, Evolution से क्या होता है, हम लोग अच्छे से सर्वाइव कर पाते हैं। ये जो टर्म था ना, सबसे पहले चार्ल्स डार्विन यूज किए थे। कौन यूज किए थे? Charles Darwin. चार्ल्स डार्विन का एक बुक आया था ओरिजिन ऑफ Species, ठीक है, उसी में ये टर्म डिफाइन किए थे Evolution. ठीक है, Species का ओरिजिनेशन कैसे हुआ, समझ गए, ये 1859 में बुक आया था, समझ गए, पहली बार डिस्क्राइब किए थे Evolution के बारे में। ठीक है, first described, first described about evolution. ठीक है, Evolution के बारे में सबसे पहले यही डिस्क्राइब किए थे, समझ गया, कौन? Charles Darwin. ये क्या बोल दिए थे कि आदमी बंदर से आता है, समझ गया। उसके बाद इनका बहुत विरोध भी हुआ था, समझ रहे हो। जैसे अभी कोई अगर ऐसा स्टेटमेंट देगा तो नॉर्मल है, लेकिन उस टाइम जब दिया होगा, समझ रहे हो, तो बहुत बवाल मच गया था। इनके बारे में कभी स्टोरी जानोगे तो आप दंग रह जाओगे, दंगा फसाद सब फैल गया, समझ रहे हो, क्योंकि धार्मिक बहुत सारा थ्योरी था और इस सारा थ्योरी को एक बार तमाचा लगा दिया, उसके बाद बहुत ज़्यादा बवाल मचा था, समझ गया। तो Evolution का डेफिनेशन भी आप याद कर सकते हो, process by which early early organism on the earth diversify into various form. क्या क्या लिख दिया इधर, क्या लिखा, it is a process by which early organism on the earth on the earth diversified diversified into various form through a slow and continuous process. क्या क्या लिख दिया, रुक जा, लैंग्वेज पढ़ने दे। It is a process by which early organism on the earth diversified into various form, various form through a slow and, पहले पढ़ने दे एक बार, नहीं तो बड़ा डेफिनेशन लिखने में गड़बड़ होने का चांस रहता है। It is a process by which early organism on the earth diversified into various form through a slow and continuous process. ये जो Evolution है बहुत धीरे धीरे चलने वाला प्रोसेस है, समझ गए। इट मतलब समझ रहे हो ना, इट Evolution के लिए यूज हुआ है, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ, evolution is a process by which early organism on the earth diversified into various form through a slow and continuous process, समझ गए, क्लियर। इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा।
ठीक है, चलिए, हाँ ये सब था बकवास चीज, समझ गए। अब जो सबसे ज्यादा जो टर्म यूज होता है उसके बारे में मैं आपको अब बताता हूं, ठीक है। ऑर्गेनिज्म जिसका एंशिएंट बॉडी डिजाइन है, जो कि बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ, ठीक है। ऑर्गेनिज्म जिसका एंशिएंट बॉडी डिजाइन है, एंशिएंट बॉडी डिजाइन है, ठीक है। बहुत सारा ऐसा ऑर्गेनिज्म है ना जिसका एंशिएंट बॉडी डिजाइन है, उसमें बहुत ज्यादा चेंजेज नहीं हो पाया, समझ गया, बहुत ज्यादा चेंजेज रिपोर्टेड नहीं है, नॉट चेंज मच, इसको हम प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म बोलते हैं, नॉट चेंज मच, उसको क्या बोला जाता है, प्रिमिटिव या लोअर ऑर्गेनिज्म। और जिसमें बहुत ज्यादा चेंजेज रिपोर्टेड है उसको हम बोलते हैं अपर या higher organism. Organism particular body design बन गया उसको हायर ऑर्गेनिज्म बोला जाता है, ठीक है। ऑर्गेनिज्म जिसमें पार्टिकुलर बॉडी डिजाइन आ गया उसको हम क्या बोलते हैं, हायर ऑर्गेनिज्म। जैसे हम लोग हायर ऑर्गेनिज्म है, हम लोग के पास पार्टिकुलर बॉडी डिजाइन आ चुका है, किसमें कौन लोअर ऑर्गेनिज्म है कौन हायर ऑर्गेनिज्म, ये सब आपको आगे पढ़ाया जाएगा, तो अभी घबराने का जरूरत नहीं है, समझ गया। तो ऑर्गेनिज्म जिसमें पार्टिकुलर बॉडी डिजाइन आ गया वो कैसा ऑर्गेनिज्म है, हायर ऑर्गेनिज्म, समझ गया। जैसे हम लोग हायर ऑर्गेनिज्म है, हम लोग कैसे ऑर्गेनिज्म है, हायर ऑर्गेनिज्म, एडवांस ऑर्गेनिज्म है, या इसको आप एडवांस ऑर्गेनिज्म भी कह सकते हो, ठीक है, क्लियर। इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। अब आता है जो भी ओल्डर ऑर्गेनिज्म है, समझ गया, ओल्डर ऑर्गेनिज्म पुराना वाला जो ऑर्गेनिज्म है, समझ गया, वो बहुत सिंपल था, समझ गया, वो सेल लेवल से बना हुआ था, टिश्यू लेवल से, ये सब आपको आगे पढ़ाया जाएगा, घबराना भी नहीं है। और जो नया ऑर्गेनिज्म आया, समझ गया, यंगर ऑर्गेनिज्म, ये कैसा है बता, कॉम्प्लेक्स है, जैसे हम लोग है, कैसा है, कॉम्प्लेक्स है। क्लियर, समझ गया, क्लियर। यहीं पे आपका लेक्चर समाप्त होता है। मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में, वहां पर हम लोग फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के बारे में बातचीत करेंगे। तब तक के लिए all the best, bye bye, जय हिंद।